मेरे प्रिय मित्रों नमस्कार। आपको याद होगा कि इससे अपने ठीक पहले के वीडियो में मैंने revision के बारे में बातें की थी कि आपको revision करना चाहिए तो क्यों करना चाहिए। अब मैं उसी के कंटिन्यूएशन में आपसे यह बात करने जा रहा हूं कि revision करेंगे कैसे। हालांकि हो सकता है कि मेरे शीर्षक को सुनकर के आप थोड़ा सा मुस्कुराएं भी, यह सोचकर क्या सर हमें इतना ज़्यादा कमज़ोर समझते हैं, इतना ज़्यादा अज्ञानी समझते हैं, अव्यवहारिक समझते हैं, नौसिखिया समझते हैं कि हमें ये भी नहीं मालूम है कि revision करना कैसे चाहिए। मैं नहीं, मैं बिल्कुल भी ऐसा नहीं समझ रहा हूँ। आप यूं कह लीजिए कि मैं इसी विषय पर आपका revision करा रहा हूँ। आप जानते हैं कि revision करना चाहिए, आप revision कर भी रहे हैं, तो मैं उसी का ही revision करा रहा हूँ। हो सकता है कि मेरी बातों में आपको कुछ ऐसा मिल जाए जो आपके काम की हो। जो revision करना है फ्रेंड्स, वो बेसिकली एक बहुत अलग किस्म का साइकोलॉजिकल अलर्टनेस है। साइकोलॉजिकल अलर्टनेस, इसका मतलब ये हुआ कि जब आप revision कर रहे होते हैं तो कुछ साइकोलॉजिकल गड़बड़ी भी आपके साथ चलती रहती है, और यदि उस गड़बड़ी को आप नहीं समझ पाएंगे, नहीं पकड़ पाएंगे, तो पता लगा कि revision करने का जो आपका काम है वो सही तरीके से पूरा नहीं हो पाएगा। और इस पकड़ने को ही मैंने यहां कहा है साइकोलॉजिकल अलर्टनेस। इसमें दो पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला ये कि जब हम revision कर रहे होते हैं तो कहीं ना कहीं बैक ऑफ द माइंड हमारे दिमाग में ये थॉट चलता रहता है कि यार मैं बेकार ही अपना टाइम वेस्ट कर रहा हूं, ये टॉपिक है तो मुझे मालूम है कि मैं बेकार टाइम वेस्ट कर रहा हूं, इसके बदले में तो कुछ और पढ़ लेते हैं, नया पढ़ लेते हैं, टाइम वेस्ट। ये थॉट हमारे दिमाग में आता है। दोस्तों, यदि आपके दिमाग में ये थॉट आता हो, नहीं आता हो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन यदि आता हो तो प्लीज आप उसे करेक्ट करें और उसे ये इंस्ट्रक्शन दें कि no, this is not wasting the time. सही मायने में मैं ऐसा करके अब तक जो इस पर मैंने अपना समय लगाया है, मैं उसका सही उपयोग करने जा रहा हूं। अदरवाइज अगर मैं सही तरीके से revision नहीं करूंगा तो जो भी वक्त मैंने इसे दिया है मेरा वो सारा वक्त वेस्ट हो जाएगा। मान लीजिए कि एक विषय को तैयार करने में आपने हंड्रेड आवर्स लगाए हैं, सौ घंटे दिए हैं, उसको revision करने में मान लीजिए कि आपको अगर दस घंटे देने पड़ते हैं तो आपके दिमाग में विचार आ सकता है कि यार ये दस घंटे मेरे बर्बाद हो रहे हैं। लेकिन यहां आप दूसरे थॉट को लेकर के आइए और इस थॉट के जरिए उस पहले थॉट को रिप्लेस कर दीजिए कि यदि मैं इन दस घंटों का इस्तेमाल नहीं करूंगा तो मेरे हो सकता है कि वो सौ घंटे बेकार चले जाएं, राइट। तो आप देखेंगे कि आपकी जो दृष्टि है और आपकी जो प्रोसेस है revision करने की वो स्थिर हो जाएगी, वो बहुत ही सॉलिड हो जाएगी, राइट। पहला चैलेंज। जो दूसरा चैलेंज होता है, या कह लीजिए कि जो साइकोलॉजिकल छल कपट आपके साथ आपका दिमाग कर रहा होता है, वो ये होता है कि जब आप किसी टॉपिक को रिवाइज करेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि यार ये तो मुझे पता है, ये तो मैंने पढ़ा हुआ है, इसे तो मैं जानता हूं, और आप बहुत तेजी के साथ आगे बढ़ जाएंगे।
क्योंकि आपको लगता है और गलत नहीं लगता है कि भाई जब मैं इसे जानता ही हूँ तो फिर यहाँ मैं क्यों समय लगाऊँ, मुझे तो मालूम है। यहाँ पर आपको यह सोचना पड़ेगा कि आप जानते हैं, आप उसे याद थोड़ी कर रहे हैं ना, आप उसे पहली बार पढ़ रहे हैं, आप तो उसे REVISE कर रहे हैं ना। तो REVISE करने का मतलब क्या हुआ? REVISE करने का मतलब हुआ कि मैं जिसे जान रहा हूँ उसे और जानने की कोशिश कर रहा हूँ, या यूँ कह लीजिए कि मेरी टेबल को मैं रोज साफ करता हूँ, इसलिए साफ करता हूँ कि भले ही मुझे दिखाई न दे लेकिन टेबल पर धूल तो जम ही जाती है। आप कभी टेबल पर उंगली चला करके देख लीजिएगा, हल्की सी धूल लग जाएगी, और कुछ दिनों के बाद चला करके देखिए तो बाकायदे आपकी टेबल पर एक लकीर सी खींच जाएगी जहाँ आप अपनी उंगली चलाएँगे, यानी कि उस पर धूल जमी हुई है, लेकिन दूर से देखने पर आपको नहीं लगेगा कि इस पर धूल जमी हुई है। हमारे दिमाग के साथ भी यही होता है। तो आपको अपने दिमाग को बताना है कि भैया मैं इसे जानता हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसमें शाइनिंग आ जाए, इसमें चमक पैदा हो जाए। तो मैं चमक पैदा करने के लिए revision कर रहा हूँ। तो जब आप ये सोच करके revision करेंगे तो फिर से आपकी जो चाल होगी, आपकी जो गति होगी, उसमें स्थिरता आ जाएगी, उसमें ठोसपन आ जाएगा। फिर आप जल्दी जल्दी में लाइन छोड़ छोड़ करके revision करना शुरू नहीं करेंगे, आप बाकायदे उसे ध्यान से पढ़ेंगे। नो डाउट कि पहले जब आपने कभी इसे पढ़ा होगा उसकी तुलना में अभी आपकी स्पीड कई गुना ज्यादा होगी, लेकिन ऐसा नहीं होगा कि आप कूद कूद करके कि बिल्कुल जंप कर करके आगे बढ़ रहे हैं। दोस्तों ये आपको करना चाहिए। हाँ, बाद में जैसे मान लीजिए कि एग्जामिनेशन के तीन चार दिन बचे हुए हैं, तब आप भले ही फिर जंप जंप करके REVISE करें। मैं भी ऐसे ही करता था, फिर पन्ने पलटता चला जाता था, दिमाग में उनके दृश्य बनते चले जाते थे और बात बनती चली जाती थी। फिर ऐसा नहीं है कि हम एक एक लाइन पढ़ रहे हैं। मैं तो करता ये था, revision करने के लिए अलग से पॉइंट्स तैयार कर लेता था कि ये revision करने वाले नोट्स हैं, या फिर किताब में ही मैं बाकायदे जो revision करने वाले पॉइंट्स होते थे उन्हें बगल में लिख देता था। तो जैसे ही मैं उन पॉइंट्स को देखता था तो उससे जुड़े हुए जितने भी तथ्य होते थे वो दिमाग में आ जाते थे, आपके भी आएँगे। या यूँ कह लीजिए कि पूरा का पूरा एक पेज है, उस पेज में कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स को मैं अंडरलाइन कर देता था। तो जब revision करने का वक्त आता था तब मैं उस पूरे पेज को नहीं पढ़ता था, उस पेज में जो अंडरलाइन किए हुए जो शब्द हैं मैं केवल उन्हें पढ़ता था और उनको अंडरलाइन में सोच करके करता था कि ये मेरे revision के काम आएँगे, और बहुत नेचुरल है कि बहुत इंपॉर्टेंट शब्द होते थे, इंपॉर्टेंट वाक्य होते थे। तो जैसे ही मैं उन्हें देखता था पूरा का पूरा पृष्ठ मेरे दिमाग में आ जाता था। तो revision करने का एक ये भी तरीका है, अब आपके ऊपर है कि आप इनमें से किस प्रणाली को अपनाते हैं। दोस्तों जब आप revision करेंगे तो आप पूरे सिलेबस को revision नहीं करेंगे, पूरे सिलेबस की आपने पढ़ाई कर ली है, लेकिन अब आपको एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से तैयारी करनी है, यानी कि फोकस्ड तरीके से स्टडी करनी है। तो ये स्टडी कैसे होगी? देखिए, पहली बात आप देखिए कि जैसे आप प्री की तैयारी कर रहे हैं और अभी हम प्री के बारे में ही बात कर रहे हैं, तो चार सब्जेक्ट ऐसे होते हैं जिनसे सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये चार सब्जेक्ट लगभग लगभग सिक्सटी परसेंट क्वेश्चंस कवर कर लेते हैं। ये चार सब्जेक्ट कौन से हैं आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। ज्योग्राफी है, हिस्ट्री है, पॉलिटिकल साइंस है और इकोनॉमिक्स, ये चार सब्जेक्ट हैं। तो इन चार सब्जेक्टों का जब आप revision करेंगे तो डेफिनेटली थोड़े से इत्मीनान के साथ करेंगे, क्योंकि इनके साथ 60% क्वेश्चंस आपके दांव पर लगे हुए हैं। लेकिन पिछले कुछ सालों से, स्पेशली दो एक सालों से जो क्वेश्चन पेपर आ रहे हैं उसमें मैं एक पांचवें सब्जेक्ट को भी जोड़ना चाहूंगा और वह है एनवायरमेंट। एनवायरमेंट से भी अब प्रश्न पूछे जाने की संख्या अपेक्षाकृत बढ़ गई है। ये जरूर है कि चार सब्जेक्ट से जितने प्रश्न पूछे जाते हैं उतने एनवायरमेंट से नहीं पूछे जाते, लेकिन अगर हम उन चारों में से 60 क्वेश्चन लगा लें तो एनवायरमेंट के हम 10 क्वेश्चन इसमें ऐड ऑन कर सकते हैं और 10 क्वेश्चन के साथ आपको समझौता नहीं करना चाहिए। तो इन पांच सब्जेक्टों को अच्छे से REVISE करना चाहिए। तो क्या पूरे सब्जेक्ट को REVISE कर लेना चाहिए? नहीं, यहां भी ऐसा नहीं हो। अब आप देखिए कि उन सब्जेक्ट्स में से किस किस टॉपिक पर सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिन्हें मैं फ्रीक्वेंसी एनालिसिस कहता हूं। फ्रीक्वेंसी एनालिसिस कहने का मतलब है कि किस किस टॉपिक से कितने प्रश्न पूछे जाते हैं, संभावना सबसे ज्यादा किन टॉपिक से प्रश्नों के आने की होती है। मैं आपको बता सकता हूं कि हाँ, ऐसा है, कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं जिनसे प्रश्न पूछे ही पूछे जाते हैं, तो स्वाभाविक है कि इस तरह के टॉपिक आपके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। उन्हें आप बहुत ध्यान से REVISE कीजिए, कोशिश कीजिए कि उनमें से यदि कोई टॉपिक आपको थोड़ा कठिन सा लगता है, यार आपको बहुत ज्यादा आत्मविश्वास नहीं है उसके बारे में, तो उसे फिर से पूरा पढ़ लीजिए, लेकिन इत्मीनान के साथ पढ़िए। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, पूरे सिलेबस को नहीं, ओनली इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। इसके बाद एक बच जाता है करंट अफेयर्स। दोस्तों, करंट अफेयर्स का revision आप तभी कर सकते हैं यदि आपने करंट अफेयर्स के बारे में कुछ नोट्स बनाए हों तब। और मैं आपको यह भी बताना चाहूंगा, करंट अफेयर्स के नोट्स का मतलब ये नहीं है कि आपने ढेर सारी चीजें इकट्ठी कर रखी हैं और उन सब चीजों को आप दोहरा रहे हैं। नहीं, जो बहुत इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हैं केवल उन्हें ही आपको REVISE करना है और करंट अफेयर्स को इस तरीके से REVISE करना है कि वे आपके अंदर एक कैपेसिटी डेवलप कर सकें, क्योंकि करंट अफेयर्स से सीधे-सीधे प्रश्नों के पूछे जाने की संख्या बहुत कम होती जा रही है, लेकिन करंट अफेयर्स से रिलेटेड जो सब्जेक्ट के प्रश्न बनते हैं उनकी संख्या ज्यादा होती जा रही है। इसका मतलब यह है कि जब आप इन पांचों सब्जेक्ट के टॉपिक्स को REVISE कर रहे होंगे तो थोड़ा सा करंट अफेयर्स से उन्हें मैच करके देखिए कि जो आपने इंपॉर्टेंट टॉपिक चुने हैं उनका करंट अफेयर्स से क्या रिलेशन है, और समझ जाइएगा कि यदि इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का करंट अफेयर्स से रिलेशन बन रहा है, यानी कि उस टॉपिक से क्वेश्चन आने की संभावना और भी ज्यादा है। और फिर वही बात कि जिससे प्रश्न आने की संभावना और भी ज्यादा है, स्वाभाविक है कि उसे अच्छे तरीके से REVISE करने की कोशिश होनी चाहिए। तो दोस्तों, ये थोड़ी सी बातें मैंने आपको बताई हैं कि revision करना कैसे चाहिए, और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि आप ऐसा करके देखिए, आप अपने को बहुत शक्तिशाली पाएंगे, आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा और इस आत्मविश्वास को आप उस समय महसूस करेंगे जब आप एग्जामिनेशन हॉल में एंटर करने लगेंगे और एंटर करने के बाद जब बाकायदे अपने चेयर पर बैठकर क्वेश्चन पेपर के आने की प्रतीक्षा करेंगे। उस समय आपको एक अलग किस्म के ही आत्मविश्वास और ठोसपन की अनुभूति होगी। तो दोस्तों, अब इस विषय के बारे में बस इतना ही और इसी के साथ ही आज के इस डेली ऑडियो लेक्चर को यहीं समाप्त करता हूँ। नमस्कार।